हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आपके पास भी है सैमसंग गैलेक्सी F62 यानी F62 और यहाँ पे आपको आ रही है दिक्कत कि आपके फ़ोन से कोई भी कॉल नहीं लग रहा है, यानी कॉल नहीं जा रहा है, तो इसको हम ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ मैं तरीके बताने वाला हूँ, आप इन तरीकों को यूज़ करें और शायद इसके बाद आपकी दिक्कत हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाए। सबसे पहला तरीका है, आप अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू कर दीजिए, शायद इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाए। और अगर आप अपने फ़ोन को बंद करके चालू नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पे आप अपने फ़ोन में फ़्लाइट मोड को यानी एयरप्लेन मोड को एक बार चालू कर दीजिए और इसके बाद आप पाँच सेकंड रुकिए और इसके बाद आप इसे बंद कर दीजिए। तो यहाँ पे हम इसे बंद कर देते हैं और इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। पर अगर ये तरीका काम ना करे तो यहाँ पे आप दूसरा तरीका फॉलो करें। आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में, यहाँ पे आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे एक ऑप्शन जिसका नाम होगा कनेक्शन, इसे ओपन करें, मोबाइल नेटवर्क को ओपन करें। यहाँ पे आप सबसे पहले इसे वोल्टी कर दीजिए अगर आपका बंद है तो, या आपको दो मिलेंगे, दोनों पे आप चालू कर दीजिए। यहाँ पर आपको मिलेगा नेटवर्क मोड, आपको इस पर टच करना है, ये आपका फोर जी होना चाहिए। एक्सेस पॉइंट नेम पे टच करें, आपके पास ये पेज आएगा, आपको इस पर टच करना है, रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पे करना है और रीसेट कर देना है। फिर बैक करना है और नेटवर्क ऑपरेटर को आपको ऑटोमेटिक पे कर देना है और इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। इसके अलावा आप यहाँ पर किसी को कॉल कर रहे हो तो नीचे लिखा हुआ आ रहा है वॉइस सर्विस ब्लॉक, तो उसका मतलब शायद आपने अपना फ़ोन ई एम आई यानी लोन पे लिया होगा, तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो इसके लिए आपको यूट्यूब पे अलग वीडियो मिल जाएगी जो कि बड़ी है, तो इस वीडियो में आपको मैं सही से नहीं बता सकता, तो वो किसी और की वीडियो है, आप देख सकते हैं। आपको सर्च करना है वॉइस सर्विस ब्लॉक सैमसंग और आपको वीडियोस मिल जाएगी। शायद आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें।